उत्तर पूर्वी राजस्थान की सांस्कृतिक विरासत के रूप में ऊंट महोत्सव बीकानेर का माना हुआ बेजोड़ नमूना है। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। यह हमारा मारवाड़ का ऊंट सुजान, मारवाड़ का ऊंट सुजान। ये जहाज रेगिस्तान के जनवरी के महीने में सक्रिय होते हैं और हमारा बीकानेर उसके लिए बिल्कुल सही और उपयुक्त स्थान है। कतरियासर में बीकानेर क्षेत्र के चुनिंदा ऊंटों की दौड़, लोक संगीत तथा अग्नि नृत्य के आयोजन हर साल किए जाते हैं, जो अपने आप में अपूर्व, अद्वितीय और अनूठे होते हैं। अब आइए कुछ विशेष जानकारी Maharaja Karni Singh Ji के बारे में भी प्राप्त करें। सन 1924 में जन्मे, 1950 में राज तिलक हुआ और 1986 में उनका मोक्ष हुआ। महाराजा गंगा सिंह ने स्वयं अपने नज़दीक रखकर करणी सिंह जी का लालन पालन, शिक्षण और प्रशिक्षण किया। दूसरे महायुद्ध के सेकेंड वर्ल्ड वॉर के मोर्चे पर उन्होंने करणी सिंह जी को अपने साथ रखा था। दादा गंगा सिंह जी अपने इस प्यारे पोते को बड़े प्यार से सोल्जर बॉय कहा करते थे, सोल्जर बॉय। सन 1952 की संसद का चुनाव भारी मतों से जीतकर करणी सिंह जी ने बीकानेर की जनता के प्यार का प्रमाण दे दिया। वे राजनीतिज्ञ तो थे ही, किंतु एक कुशल खिलाड़ी और प्रथम श्रेणी के निशानेबाज भी थे।
Karni Singh ji ने 500 घंटों की उड़ान भरने में सफलता दिखलाई। वे इसके साथ साथ एक चित्रकार, गोल्फ खिलाड़ी भी थे। उन्हें टेनिस और क्रिकेट का भी ज़बरदस्त शौक था। करणी सिंह जी को संडे पेंटर ऑफ इंडिया कहा जाता था। निशानेबाजी में करणी सिंह जी को clay pigeon, skeet, running deer, single और डबल्स में एस्लो और स्वीडन में स्वर्ण पदक मिले। सन 1975 में उन्होंने भारतीय टीम का नेतृत्व किया और रजत पदक जीता। 1976 में मॉन्ट्रियल में उन्हें आदरपूर्वक स्थान मिला। महारानी सुशीला कुमारी जी के साथ एक सुखी पारिवारिक जीवन का भी सुख और आनंद लेने वाले करणी सिंह जी ने विश्व की सम्मानजनक प्रतियोगिताओं में एकमात्र निशानेबाज के रूप में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। महाराजा डॉक्टर करणी सिंह जी के एक राजकुमार श्री नरेंद्र सिंह और दो राजकुमारियां राज्यश्री और मधुलिका हैं। राजकुमार नरेंद्र सिंह का जन्म 13 जनवरी 1946 को हुआ। इन्होंने मेयो कॉलेज अजमेर से बीकॉम की डिग्री प्राप्त की। श्री नरेंद्र सिंह भी अपने पिता के समान एक अच्छे निशानेबाज हैं। क्रिकेट, फुटबॉल और डेयरी की गतिविधियों में इनका ज़बरदस्त रुझान है। चंबा की राजकुमारी से इनका विवाह हुआ। इनकी तीन पुत्रियों में से ज्येष्ठ पुत्री दक्षा का असमय ही मोक्ष हो गया।
आइए अब एक दृश्य में हम Maharaja Karni Singh Ji के साथ उनकी माताश्री एवं महारानी सुशीला कुमारी जी का चित्र का अवलोकन करें और दूसरे दृश्य में उनके सुपुत्र श्री नरेंद्र सिंह जी के साथ अवलोकन करें। ज्येष्ठ पुत्री राजकुमारी राज्यश्री को 5 वर्ष की उम्र से ही पेंटिंग की अभिरुचि जागृत हो गई थी। केवल 11 वर्ष की आयु तक उन्होंने 500 पेंटिंग्स तैयार कर ली। राजकुमारी राज्यश्री बाईसा ने मद्रास में निशानेबाजी की अनेक प्रतियोगिताओं में भाग लिया और स्वर्ण पदक पाया। राष्ट्रपति द्वारा इन्हें भी अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया। अब आइए अंत में हम देखें बीकानेर का सांस्कृतिक केंद्र और म्यूजियम प्राचीना। प्राचीना बहुत सुंदर, संक्षिप्त और आकर्षक नाम है जो बीकानेर के अतीत के गर्व गौरव को आधुनिक समय के प्रवाह के साथ गतिशील है। देखिए, ऊंट की खाल पर उस्ताकारी, चांदी की कोराई का काम, सिलावट कारीगरी, बोटानिकल पेंटिंग्स इत्यादि अनेक बीकानेरी परंपराओं को प्राचीना उजागर करती है। म्यूजियम की गैलरी बीकानेर के गौरवशाली अतीत को पोशाकों और रीति रिवाजों की गाथा सुना रही है। ये सब कलाकारी और कारीगरी जो हमारे गौरवशाली अतीत की पहचान बनी हुई हैं, वे सब आज बीकानेर के जनजीवन से लुप्त और समाप्त होती जा रही हैं। आइए बीकानेर की हमारी इस संपत्ति को, इस धन दौलत को, इस धरोहर को आप और हम अवेरें, संजोएं, विकसित करें, चार चांद लगाएं, किंतु समाप्त न होने दें। म्हारो प्यारो बीकानेर, म्हारो प्यारो बीकानेर, म्हारो प्यारो बीकानेर।
नैतिकता का शक्तिपीठ, निज पर शासन फिर अनुशासन, ऐसा उद्घोष देने वाले आचार्य श्री तुलसी का समाधि स्थल जनसाधारण और श्रद्धालुओं के लिए उपासना और ध्यान साधना की सर्वाधिक उपयुक्त तपस्थली बना है। इस साधना स्थल का लोकार्पण 14 दिसंबर 2002 को किया गया। इस अवसर पर आचार्य श्री महाप्रज्ञ ने समाधि स्थल का नाम रखा नैतिकता का शक्तिपीठ। समाधि स्थल लगभग 1.5 लाख वर्ग फुट में फैला हुआ और इसमें 3000 वर्ग फुट घेरे में मूल समाधि बनाई गई है, जिसमें 21 अप्रैल 2000 को अस्थि कलश स्थापित किया गया, जो कि सिद्धहस्त शिल्पियों द्वारा 108 किलोग्राम का अष्टधातुओं से निर्मित है। नैतिकता के इस शक्तिपीठ को और अधिक सुरम्य एवं मनोहारी बनाने के लिए 1 लाख वर्ग फुट में आकर्षक उद्यान भी लगाया गया है।